सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है, बस अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो सॉफ्ट डयरी जैसा पनीर बनाने के लिए बहुत सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है और बहुत सारे सीक्रेट्स होते हैं। तो ये सारी सीक्रेट्स के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में। तो देखिए, मैंने दूध लिया है यहाँ पे। दूध आप अपनी मर्जी से जितना चाहो उतना ले सकते हो, इसकी कोई क्वांटिटी नहीं है, आप जितना चाहो उतना दूध फाड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर मैंने एक किलो से ज़्यादा ही दूध लिया है, तो एक किलो दूध मैंने यहाँ पर लिया है। अब उसको हम एक बार उबालेंगे। तो मैंने गैस पे रखा हुआ है इसको, हाँ बीच बीच में हो सके तो हिलाते रहें ताकि इसके ऊपर मलाई ना जमे। अगर मलाई जम भी गई तभी कोई प्रॉब्लम नहीं होती इसमें। तो एक बार बस इसको हमने उबालना है और उबाल आने के बाद हम इसको अच्छे से फाड़ेंगे। तो फाड़ने के लिए भी कई टेक्निक यूज़ किया जाता है, तो पहले उबाल लेते हैं, उसके बाद दिखाता हूँ आपको। तो देखिए, ये हमारा जो दूध है वो उबल चुका है। तो अब हम गैस बंद कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस बंद कर दिया है। अब इसको हल्का सा या फिर दो मिनट के लिए, अगर आपके पास टाइम है तो दो तीन मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दें। तब तक हम रेडी करते हैं जो हमारा फाड़ने वाला मसाला है, या फिर कोई भी विनेगर से फाड़ सकते हो, या फिर आप नींबू का रस यूज़ कर सकते हो। तो मैं विनेगर से आपको दिखाता हूँ कि घर में आमतौर पर ज़्यादातर विनेगर ही सबके पास होता है। तो मार्केट में जो मसाला मिलता है वो भी आप पनीर वाला मसाला जो होता है वो भी यूज़ कर सकते हो। तो विनेगर मैंने यहाँ पे एक चम्मच ही डाला है और काफ़ी सारा इसमें मैं डालूंगा पानी, क्योंकि अगर हम इसको बहुत ज़्यादा तेज़ डालेंगे तो तेज़ तो हो जाता है, फट तो जाएगा, लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये होगी कि सॉफ्ट नहीं बनेगा। और एक तो जितना पनीर निकलना चाहिए उसके अंदर से, मतलब एक किलो दूध से करीब ढाई सौ ग्राम पनीर बनना चाहिए, तो वो ढाई सौ ग्राम पनीर नहीं बनेगा, दो सौ ग्राम ही या डेढ़ सौ ग्राम ही बन जाएगा अगर बहुत ज़्यादा तेज़ किया तो। तो देखिए, मैंने इसको रेडी करके यहाँ पे पास में रख लिया है दूध के। अब वो दूध बिल्कुल बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको हल्का सा ठंडा करना होता है, हल्का सा बिल्कुल। तो इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हम आधा गिलास वैसे ही ठंडा पानी या फिर नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी इसके अंदर हम डाल देंगे दूध में थोड़ा सा। तो अगर आप पानी डाल देते हो तो ये तुरंत ठंडा हो जाएगा, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं ठंडा करना हमने, थोड़ा सा मैंने आधा गिलास पानी इसमें डाल दिया है। तो इससे क्या होता है कि जितना उब, उबलते टाइम गर्म रहता है ये, उससे थोड़ा सा टेम्परेचर कम हो जाएगा इसका। तो अब ये देखिए, चम्मच से हम धीरे धीरे करके जो पनीर का आ, मसाला है या फिर विनेगर वाला पानी है वो हम धीरे धीरे करके डालेंगे। वैसे इतना सारा लगेगा नहीं, मैंने बना तो लिया है लेकिन इतने इससे भी थोड़ा ही लगेगा। तो यहाँ पे देखिए, अब जैसे जब तक ये फटा है ना तब तक आप इसको आराम आराम से पानी इसमें डालते रहें और आराम आराम से बिल्कुल धीरे धीरे से इसको हिलाते रहना है। सॉफ्ट पनीर बनाने का यही एक तरीका होता है। अगर आपने एक ही बार में डाल दिया तो वो फट तो जाएगा, लेकिन जितना पनीर चाहिए आपको उतना वो बन नहीं पाएगा। मतलब एक किलो में ढाई सौ ग्राम पनीर जो है वो बनना चाहिए।
तो करीब 250 ग्राम के करीब पनीर तभी बनेगा जब आप उसको सॉफ्ट पनीर बनाओगे, धीरे धीरे करके फाड़ोगे। तो देखिए बिल्कुल अब फट चुका है, इसको दो मिनट के लिए छोड़ दें। और ये देखिए पानी जो है कितना सारा बच गया, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं लगता इसको फाड़ने में, तो गर्म रहता है इसलिए जल्दी फट जाता है। अब यहाँ पे एक कपड़ा है, तो कपड़े मैंने डाल के इस छन्नी के ऊपर उसको छान लेना है अच्छे से। तो ये प्रोसेस आपको जल्दी जल्दी करना है, बहुत जल्दी भी नहीं करनी है आपने। तो यहाँ पे देखिए अब इसमें हम डालने के बाद थोड़ा सा ऊपर से अगर ठंडा पानी या फिर कोई भी पानी या नॉर्मल पानी आप इसके ऊपर से डाल दो तो विनेगर का जो टेस्ट होता है खट्टा वो निकल जाएगा। तो इस आप इसको हम गोल सी टिक्की बना के जैसे भी आप बनाना चाहते हो वैसे आप इसको शेप दे सकते हो। कई शेप बनाने के लिए आते हैं, इस मोल्ड वगैरह भी आता है पनीर के शेप बनाने के लिए। तो मैं तो ऐसे ही गोल बनाऊंगा जैसे कपड़े में नॉर्मली घर में बनाते हैं जैसे, तो वैसे ही सेम हम बनाएंगे इसको ऐसे उल्टा करके। और इसके ऊपर कोई भी वेट वाली चीज़ हम इसके ऊपर रख देंगे, जैसे कि बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं होना चाहिए, तो मतलब कि एक आधा ईंट रख सकते हो जैसे मैंने यहाँ पे रखा है। अब इसको आधे घंटे के बाद देखते हैं। तो आधे घंटे के बाद मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। देखिए बिल्कुल आधा घंटा हो चुका है और हमारा जो पनीर है बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसका पानी जो है वो निकल चुका है। कुछ लोगों की कंप्लेंट्स रहती है कि जो हमारे पनीर है उसमें कपड़े में चिपक जाता है। तो दोस्तों कपड़ा, कपड़े में पनीर डालने से पहले कपड़े को पहले गीला कर लें तो नहीं चिपकेंगे, और अगर चिपकते हैं तो इसका मतलब आपने पनीर जो दूध है उसको ठंडा कर दिया है डालते टाइम, इसलिए वो चिपक जाते हैं। तो बस ध्यान रखें इन चीज़ों का। और यहाँ पे देखिए बहुत सॉफ्ट पनीर है और बहुत ही परफेक्ट पनीर है। तो यहाँ पे जो दूध है मतलब एक किलो से ज़्यादा था, तो हमारे पास जो पनीर रेडी हुआ है ये करीब 250 से 300 ग्राम के बीच वाली टिक्की है, मतलब 250 से ज़्यादा ही है ये। उसको कट करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट और बिल्कुल मतलब आप इसके पकौड़े बना सकते हो या फिर कोई भी चीज़ बना सकते हो। और बिल्कुल इतना नरम भी, सॉफ्ट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। तो अभी बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुका है। ऐसे ही सेम आप घर में ट्राई करें। और हाँ, मार्केट में क्या करते हैं लोग कि इसको पानी में ऐसे भिगा के रख देते हैं ताकि ये और ज़्यादा कुछ टाइम बाद इसमें और ज़्यादा फूल जाएंगे और इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी भर जाएगा। तो इससे क्या होगा, थोड़ा प्रॉफिट बढ़ जाता है इसीलिए। और सॉफ्ट बनाने का एक और तरीका है, मतलब सॉफ्ट इसीलिए बनाया जाता है क्योंकि मार्केट में ज़्यादा सॉफ्ट बनाते हैं कि प्रॉफिट बढ़ जाता है उससे।
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much. मिलते हैं।